जैसे कि कुछ लोग होते हैं जो अनएजुकेटेड होते हैं, कम जानकारी होती है उनको। जैसे कि अभी मैंने कामनी जी का एक वीडियो देखा, उसमें वो अपने लिए शब्द नहीं निकाल पा रही हैं, अपने लिए नहीं बोल पा रही हैं, तो जनता के लिए क्या बोलेंगी, जाहिर सी बात है।
सुविधा होनी चाहिए, छूट होनी चाहिए महिलाओं के लिए, कहीं रात रात जा सकती हैं, कोई दिक्कत वगैरह ना हो उनको।
मेयर का तो सही था, पढ़ी लिखी थी, मतलब समझदार भी थी, लेकिन इस बार की जो मेयर है मुझे इतनी वैसी नहीं लग रही है एक्टिव जितनी पिछली बार की थी। पढ़ी लिखी उन्होंने इतना काम करवाया।
नहीं, पढ़ी लिखी तो पोस्ट ग्रेजुएट तो, तो ये भी हैं।
एक्टिव भी तो होना चाहिए सर, ऐसे क्या हम, हाँ पढ़े लिखे तो बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन वो भी तो होने चाहिए अंदर से उनके।
फिरोजाबाद में मेयर का चुनाव बहुत जल्दी होने वाला है, चार मई को वोटिंग होगी। मैं आपको बता दूं, फिरोजाबाद में जो सीट सुरक्षित की गई है वो पिछड़ा वर्ग महिला की सुरक्षित की गई है। मैं इस समय यहाँ पर अटल पार्क में हूँ। नगर निगम द्वारा ये पार्क बनाया गया है, बहुत ऐतिहासिक पार्क है और शाम के समय महिला, पुरुष, बच्चे सभी लोग यहाँ घूमने आते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, आज हालांकि छुट्टी नहीं है, मंगलवार का दिन है, लोग कितना एंजॉय कर रहे हैं। आइए इनसे जानने की कोशिश करेंगे। बहुत सारे बच्चे हैं ये। क्या क्या एक मिनट एक मिनट, क्या नाम है आपका?
जी मनीषा गुप्ता। मनीषा गुप्ता।
मनीषा, अब यहाँ मेयर की सीट सुरक्षित है, महिला के लिए है, क्या इस पे आपकी ओपिनियन है? आप पढ़ी लिखी लड़की हैं।
जी मैं यही कहना चाहूँगी कि जैसे कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय योगी आदित्यनाथ, जैसे कि उन्होंने हमारे यहाँ पे मेयर का चुनाव के लिए पिछले टाइम के लिए नूतन राठौर जी को लिया था। वो काफ़ी एजुकेटेड थी, काफ़ी एन जी ओज चला रही थी, उनको ज़्यादा नॉलेज थी कि एक जैसे पढ़ा लिखा इंसान होता है तो उसको पता होता है कि क्या करना है, क्या एबिलिटी होनी चाहिए यहाँ पे, क्या क्या वो होनी चाहिए फैसिलिटीज़। तो जैसे कि कुछ लोग होते हैं जो अनएजुकेटेड होते हैं, कम जानकारी होती है उनको। जैसे कि अभी मैंने कामनी जी का एक वीडियो देखा, उसमें वो अपने लिए शब्द नहीं निकाल पा रही हैं, अपने लिए नहीं बोल पा रही हैं, तो जनता के लिए क्या बोलेंगी, जाहिर सी बात है।
मैं आपको बता दूं, जो कामिनी राठौर यहाँ खड़ी हैं वो एम ए पोस्ट ग्रेजुएट हैं और कभी-कभी सोशल मीडिया पे ही आपने देखा होगा ये वीडियो एडिटेड भी होते हैं बहुत सारे। तो क्या किसी को कि वो पोस्ट ग्रेजुएट नहीं है इस नाते उसको राजनीति में नहीं आना चाहिए?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। ऐसे तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री भी तो चला रहे हैं, ऐसे तो पद अपना संभाल रहे हैं, काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं वो। लेकिन ये है कि हाँ, मैं आपकी बात से ज़ाहिर है कि ऐसा हो सकता है कि एडिटेड हो सकती हैं वीडियोस, लेकिन कुछ ये है कि जैसे कि देखा जाए, हाँ हो सकता है कि उनको एक मौका देना चाहिए जिससे कि हमें अपने फिरोजाबाद शहर में पता चल सके।
अच्छा, आप, आप स्टूडेंट हैं, पढ़ी लिखी लड़की हैं, आपको क्या-क्या और चीज़ पाँच साल में ऐसा चाहिए कि क्या और हो फिरोजाबाद के लिए?
जी फिरोजाबाद में काफ़ी जैसे कि कहीं कहीं जगह पे ऐसी होती हैं कि सड़कें बेकार हैं, काफ़ी जगह पे ऐसे होता है लाइटिंग्स नहीं है, काफ़ी काफ़ी जगह पे ऐसे होते हैं कि जैसे कि गली के अंदर जाओगे ना आप तो उनको पता चलेगा कि आपको काफ़ी गंदगी होती है, उन गंदगी से काफ़ी बीमारियाँ हो सकती हैं। ज़ाहिर-सी बात है मोहल्लों के अंदर कोई जाता नहीं है, जैसे कि बड़े-बड़े नेताएँ आते हैं तो वो बाहर की सड़कें बस 2 मिनट में क्लीन हो जाती हैं, उनके आने से पहले दिखा दिया जाता है कि काफ़ी देखो चमा चमाचक हो रहा है ये। लेकिन अंदर की चीज़ें होती हैं वो काफ़ी पर्दास में रहती हैं, उनको नहीं दिखाया जाता कि देखो अंदर की चीज़ें ऐसी हैं, तो काफ़ी ज़्यादा सुधार होना चाहिए उन चीज़ों में।
अच्छा, एक बात और बताओ, जातिवाद बहुत हो गया, मुस्लिम हैं, ये हिंदू हैं, मुस्लिम के तीन कैंडिडेट खड़े हुए हैं, हिंदू के दो कैंडिडेट खड़े हुए हैं, विकास की बातें क्या थोड़ा दब जाती हैं जब जातिवाद हावी होता है तो?
जी बिल्कुल, जातिवाद जो होता है वो हावी हो जाता है। काफ़ी काफ़ी लोग ये सोचने लग जाते हैं, अपने अपने मायनों में ये है कि एक तरफ से हावी भी हो जाता है और एक तरफ से नहीं भी, क्योंकि कुछ मुस्लिम समाज के समाज के लोग ये भी होते हैं कि काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करते हैं अपनी नज़रों में। और मैं ये भी कहना चाहूँगी कि हिंदू समाज के भी लोग अच्छा प्रदर्शन करते हैं, काफ़ी अच्छा उनका काम होता है, लेकिन कहीं-कहीं जो होती हैं वो चीज़ें अपने इधर में दायरे में छिपा दी जाती हैं, उनको नहीं पता होता है कि वो क्या करना चाहते हैं और क्या हो जाता है। एक एक तरीके से ये है कि इंसान जब अपनी चीज़ें अपने से ज़्यादा चीज़ें देख लेता है ना तो छिप जाता है उसका जो अंदर का वो चीज़ें होती हैं जो जानने के लिए जैसे कि लोगों के प्रति कुछ करना चाहिए तो वो दबा देता है उन चीज़ों को।
विकास के नाम पे वोट डलना चाहिए। आइए देखिए, बहुत सारे यहाँ पर बच्चे भी हैं, महिला हैं, सब लोग ये एक्सरसाइज कर रहे हैं। आइए इनसे कुछ बात करते हैं। आप यहीं रहती हैं?
हाँ, यहीं रहते हैं सागर नगर में।
सुहाग नगर में पास ही में रहती हैं।
हम्म।
डेली आती हैं या पार्क में घूमने?
डेली आते हैं।
अच्छा, एक बात बताओ, अब इलेक्शन आ गया और फिरोजाबाद में जो मेयर की सीट है वो महिला के लिए सुरक्षित है, महिला लड़ेंगी यहाँ पे। पिछले पाँच सालों में महिलाओं के लिए कुछ हुआ है क्या?
हाँ, बहुत कुछ हुआ है।
जैसे इस पार्क के अलावा?
पार्क भी बन गया है और तो मैं बाहर निकलती नहीं हूँ, हाउस वाइफ हूँ तो घर में ही रहती हूँ ज़्यादातर।
अच्छा चलो, हाउस वाइफ में क्या और होना चाहिए आपको ये लगता है कि ये चीज़ और होनी चाहिए?
सुविधा होनी चाहिए, छूट होनी चाहिए महिलाओं के लिए, कहीं रात रात जा सकती हैं, कोई दिक्कत वगैरह ना हो उनको, यही होना चाहिए और क्या है।
अच्छा, एक बात बताएं कि जो अभी प्रत्याशी हैं जितने भी, ज़्यादातर वो घरेलू महिलाएं हैं, आपने भी खूब देखा होगा, कोई पहले से राजनीति में नहीं है, तो अच्छा लग रहा है कि घर से
अच्छा लग रहा है, जब महिलाएं खड़ी हैं तो महिलाओं को तो अच्छा ही लगेगा ना, बहुत अच्छा लग रहा है।
आपका क्या नाम है? क्या नाम है आपका? तो बोलने में क्या दिक्कत है? चलिए और लोगों से बात करते हैं। यहाँ तो लोग बात करने में भी थोड़ा सा झिझक रहे हैं और एक्सरसाइज का दौर चल रहा है अटल पार्क में। और यहाँ मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश का ये भी एक इतना बड़ा पार्क है कि यहाँ प्रतिदिन महिलाएं आती हैं। आइए आपसे एक मिनट बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा स्मिता यादव।
स्मिता जी, सुहागनगर में रहती हैं।
नगर से आई हूँ सर। जी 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 जी।
कैसा रहा पिछले पाँच साल में मेयर का कार्यकाल?
मेयर का तो सही था, पढ़ी लिखी थी, मतलब समझदार भी थी, लेकिन इस बार की जो मेयर है मुझे इतनी वैसी नहीं लग रही है एक्टिव जितनी पिछली बार की थी, ये मेरा मानना है।
आप कुछ काम करती हैं या घरेलू गृहिणी हैं?
नहीं, अभी फ़िलहाल तो मैं वैसे तो मैं टीचर की जॉब करती थी, अभी कुछ नहीं कर रही।
एक एक घरेलू महिला गृहिणी को अब मेयर का इलेक्शन लड़ने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी बनाया है। बहुजन समाज पार्टी ने भी इसी तरह एक घरेलू महिला को बनाया है, समाजवादी पार्टी ने भी एक बनाया है। तो क्या ये अच्छी बात नहीं है कि घरेलू महिलाएं जो घर में बच्चों को खिला रही हैं अब वो जाके अपनी राजनीति में पैठ जमाएं?
नहीं, ये ये तो बहुत अच्छी बात है, अगर घरेलू महिला होगी वो ही तो सारी चीज़ें समझेगी सर। जैसे महंगाई की चीज़ ले लो आप, अब महंगाई में जो भी घर में जो डेली फेस कर रही है, जो देख रही है, वो वो घरेलू महिला ही एक ये है कि वो उस पर काम कर सकती है। <laughs>
सरकार बहुत सारी बातें कर रही है कि firozabad में विकास कार्यों में सड़कें बहुत अच्छी बना दी, स्मार्ट सिटी बना दिया, सब कुछ बना दिया, तो क्या अच्छा हुआ?
हाँ, ये बात सच है।
तो फिर नूतन राठौर की टिकट क्यों काटी गई?
हाँ ये सर, ये तो गलत बात है। मुझे वो बहुत अच्छी लगती थी, पढ़ी लिखी, उन्होंने इतना काम करवाया।
नहीं, पढ़ी लिखी तो पोस्ट ग्रेजुएट तो, तो ये भी हैं।
एक्टिव भी तो होना चाहिए सर, ऐसे क्या हम, हाँ पढ़े लिखे तो बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन वो भी तो होने चाहिए अंदर से उनके। <laughs>
देखिए, चाहे किसी भी समाज में हो, जब पहली बार राजनीति में कोई महिला घर की देहली लांग कर जाती है तो कुछ दिक्कतें आती हैं।
हाँ वो तो है सर, टाइम लगेगा, लेकिन ये है, मैं ये तो ज़रूर कहूँगी कि जो मतलब घरेलू महिला ही है वो ही हम लोगों की वो चीज़ों को समझ सकती है, जो लोग हम डेली फेस करते हैं वो वो ही समझ सकती है सर। <laughs>
ठीक है माँ जी, क्या नाम है आपका? अरे आप हाथ क्यों हिला रही हैं, वोट तो डालती हैं ना।
बोलो ना।
ठीक है, आइए और और यहाँ लोगों से बात करते हैं। ये देखिए गुड़िया, क्या नाम है बेटा आपका? ये नहीं बोल पा रही हैं। आपसे बात करते हैं। माँ जी, आप यहीं रहती हैं?
हाँ, हम तो यहीं पर रहते हैं।
क्या नाम है आपका?
शकुंतला शर्मा।
अच्छा, अब इलेक्शन आ रहा है और firozabad से महिला की सीट सुरक्षित है, यहाँ जो भी लड़ेगी मेयर का इलेक्शन वो महिला लड़ेगी, कैसा लग रहा है?
अच्छी बात है।
क्या कुछ आपके हिसाब से कुछ डेवलपमेंट यहाँ हुआ है, सड़कों का, बिजली का, पानी का या नाले नाली सफाई का पिछले पाँच सालों में कुछ हुआ है?
नाले का सफाई तो होते होते थोड़ा बहुत रुक गया उधर हिमापुर साइड का।
उधर नहीं हो रहा।
अभी तो सफाई है, थोड़ा बहुत हुआ है।
अच्छा, क्या चीज़ आप और चाहती हैं कि पिछले पाँच सालों में जो नहीं हुआ अब आगे हो?
विकास तो खूब हो रहा है, रोड खूब सब हो रहा है, सफ़ाई सुथरा खूब हो रहा है रोड।
एक बात आप मुझे बताओ, जब आप वोट डालने जाएंगी तो आपके दिमाग में जातिवाद भी रहता है क्या कि ये इस जाति की है, ये मुस्लिम है या हिंदू है?
नहीं, सब भैया भैया हैं सब।
तो फिर किसको किसको आप पसंद करेंगी?
पसंद वाले जो अपनी अपनी दिमाग में आता है उस टाइम उसमें वोट ठोक देते हैं जिस टाइम जाते हैं।
तो आपके दिमाग में ये नहीं रहता कि इस इस महिला ने जो पहले रही है बहुत डेवलपमेंट कराया है, अब आगे जो नई आएगी वो डेवलपमेंट कराएगी?
नहीं, जिस टाइम हम वोट देने के जाएंगे उस टाइम दिमाग में कुछ आएगा तो उस टाइम उसी में वोट लगा देते हैं।
तो आप तो बड़ा एकदम स्मार्ट जवाब दे रही हैं कि उसी समय आपके दिमाग में आएगा।
उस टाइम दिमाग में जो आएगा उस टाइम उसमें ठोक देंगे, ये नहीं ये उसको देना उसको देना उसको देना।
नूतन राठौर का कार्यकाल ठीक था?
ये तो
अच्छा, आपको ये बताओ, आप तो घरेलू हैं और यहीं पास में ही रहती हैं, आपको मालूम है कितने कैंडिडेट यहाँ हैं?
ये तो हमें इतना पता नहीं है, लेकिन जो भी कुछ हो रहा है सब अच्छा हो रहा है।
अच्छा हो रहा है। बाबा जी की और आ, क्या कहते हैं केंद्र की सरकार से खुश हैं?
नहीं, ये तो राजनीति की मुझे कुछ पता नहीं है। हाँ।
घरेलू महिलाएं यहाँ बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं, आइए इनसे कुछ जानते हैं कि क्या नाम है आपका?
रामा यादव।
अच्छा, अब इलेक्शन नज़दीक आ गया, चार मई को मेयर की वोटिंग होनी है। ये firozabad की सीट महिलाओं के लिए सुरक्षित है, चाहे वो सपा से हो, कांग्रेस से हो, भाजपा से हो या बसपा से हो, सभी ने कैंडिडेट खड़ा किया है। लेकिन ये सारी महिलाएं घरेलू महिलाएं हैं। अब घरेलू महिलाएं घर लांग के राजनीति में आ रही हैं, कैसा लगता है?
अच्छा लगता है।
आना चाहिए?
हाँ, बिल्कुल आना चाहिए।
एक एक ये भी देखते हैं कि लोग महिलाओं की लेग पुलिंग करते हैं, मतलब टांग खींचते हैं कि महिलाएं बच्चों को खिलाएं, खाना बनाएं, इसके आगे नहीं जाएं। तो महिलाओं को आगे बढ़ने से कुछ रोकते हैं, खासतौर पे हमारे जैसे छोटे शहर में।
नहीं, बढ़ना चाहिए, बिल्कुल बढ़ना चाहिए महिला को।
जातिवाद आपको लग रहा है हावी हो रहा है?
हैं?
जातिवाद हावी हो रहा है, ये मुसलमान है, ये हिंदू है, ये ऐसे है, ये ख़त्म होना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए। अब एक सब हो जाएंगे तभी तो ख़त्म हो जाएगा, ऐसे कैसे हो जाएगा? अब पक्षपात तो हर एक जात में होती यही है, वो तो आपको भी पता है।
अच्छा, अब क्या चीज़ आप firozabad में रह रही हैं तो क्या चीज़ ऐसी और आप चाह रही हैं कि जो अगले पाँच साल में और ज़्यादा firozabad के लिए हो? कुछ आपको कमी दिख रही है?
अब कमी का कमी तो का अब कमी तो कोई काऊ की पूरी ना कर सकत। कमी तो कमी ही है। अब लेकिन यही है कि बच्चन की नौकरी वोकरी ना लग पा रही और ये पढ़े लिखे बच्चा ऐसे ही घूम रहे हैं, ये तो बहुत गलत हो रहा है। लेकिन हाँ।
बेरोजगारी की समस्या है, कुछ महंगाई भी आपको दिक्कत करती
अरे महंगाई दिक्कत नहीं करती है, बहुत महंगाई बढ़ गई है। महंगाई तो आसमान छू रही है। अब गरीब लोग आए, अब गरीब लोग इंतजाम है नहीं, पैसे वाले तो कर लेंगे, गरीब कहाँ से करेंगे?
है? एक बात सच सच आप बताना, जितनी आपने मुझे बातें बताई, जब आप वोट डालने जाएंगी तो इन बातों का असर रहता है या ये फला कैंडिडेट है, ये लड़की है, ये हमारी जान पहचान की है, इसी को वोट दे आओ?
हैं? नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। हमारा तो मन होता है, हम तो उसी को देते हैं। हम ऐसे कहे सुने पे किसी को नहीं वोट देते हैं। जब हमारी इच्छा करती है हम उसी को वोट देते हैं, हमारे ऊपर किसी का दबाव नहीं है।
अभी किसका पलड़ा भारी दिख रहा?
हैं? अब ऐसे मुझे तो पता नहीं है। <laughs> अब ऐसे मुझे पता नहीं है कि किसका दिख रहा है।
चलिए और लोग हैं। हाँ माँ जी, आप, आप यहीं रहती हैं?
हाँ, जैन नगर रहते हैं हम।
अच्छा, एक बात बताओ कि अब इलेक्शन नज़दीक आ गया, चार मई को वोटिंग होनी है। जिसने भी पार्टी ने अपनी महिला कैंडिडेट को खड़ा किया है, चाहे भाजपा ने किया है, सपा ने किया है, बसपा ने किया है या कांग्रेस ने किया है, ये सब राजनीतिज्ञ नहीं है, घरेलू महिलाएं हैं। कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है। सब राजनीति तो है ही, राजनीति तो वो है ही। अब जिसको जिसको वोट देना पड़ेगा वो तो अपना अपना देगा ही वोट, जिसको देना पड़ेगा तो वो तो देगा ही।
पहले पाँच साल में मेयर का कैसा रहा कार्यकाल?
बहुत अच्छा रहा, चल रहा है।
तो फिर उसको टिकट तो अब दी नहीं,
किसको टिकट नहीं दी?
जो नूतन राठौर यहाँ मेयर थी उनको टिकट।
उसके बाद में और दूसरा तो कोई आ गया है, नूतन नहीं थी तो दूसरी तो आ गई है, दूसरी आ गई है। उन्होंने काम नहीं किया कोई अच्छा तो और कोई करेगा, है नहीं?
क्या चीज़ आपको ऐसी लग रही है कि और firozabad के लिए होनी चाहिए?
सब चीज़ होनी चाहिए।
जैसे कुछ दो चार चीज़ आपको जो मन में आती हो वो आप बताओ।
वैसे सब चीज़ सुविधा है, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो नहीं सुविधा हो। सुविधा
नहीं, यहाँ तो लोग हमसे तो बहुत कहते हैं कि नई आबादी में अभी सड़क नहीं बनी है, कहीं बहुत सी जगह खरंजे,
ऐसी कहीं हो ही नहीं सकती है। कभी जहाँ जहाँ पार्क में कभी था, कभी पार्क था यहाँ पे? कभी नहीं था, जंगल पड़ा था। अब पार्क हो गया, पब्लिक सारी आ रही है, लाखों पब्लिक आ रही है, आ रही है कि नहीं आ रही है? सब मोदी की सरकार बनने चाहिए, वो तो बनने चाहिए, बनने चाहिए,
ऐसे पार्क और, और बनने चाहिए। तो अब जब कोई भी मेयर चुन के आएगा तो आप उससे कहेंगी कि ऐसे पार्क और ज़्यादा बने, बगल में ही ये इतना बड़ा हॉस्पिटल बना है।
बनने चाहिए, वो तो चलने ही नहीं चाहिए, सही बात है।
अच्छा, अब एक ईमानदारी से बताना, जब आप वोट डालने जाएंगी तो आपके दिमाग में जाति रहेगी कैंडिडेट की या ये डेवलपमेंट रहेगा?
कोई नहीं रहेगा, जो हम वोट देते आए हैं उसी को वोट देंगे।
किसको देते आए हैं?
अरे हम तो देते हैं, अब बताएं किसको।
ये गोपनीय है।
गोपनीय है। हाँ।
तो ये अटल पार्क में है, लोगों की अपनी अपनी मिश्रित राय है। कुछ कुछ लोग बोलते हैं, कुछ लोग बोलना नहीं चाहते हैं, लेकिन फिलहाल ये है कि राजनीतिक सरगर्मियां तेज हैं। फिरोजाबाद में 4 मई को वोटिंग होनी है, 13 मई को पता लगेगा कि किसको विजयश्री और किसको मिली पराजय। सुधीर शर्मा, firozabad, UP Tak.